किसी भी वजह से आपके शरीर में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी हो गई है, क्योंकि इस हार्मोन का कम होने का मतलब ये है कि आपके शरीर में यौन इच्छा की कमी, कई तरह की सेक्सुअल प्रॉब्लम, ऊपर से स्पर्म काउंट बिगड़ना, ठीक है, कुल मिला के जो मेंस इनफर्टिलिटी प्रॉब्लम होती है वो इंक्रीज होती है अक्सर जिनका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम होता है। अब ये हार्मोन्स हमको हमारी डाइट से मिलता है। अब इनके लिए कई आयुर्वेदिक हर्ब्स होती हैं जो कि इस हार्मोन्स को बढ़ा सकती हैं, लेकिन वो चीज़ ठीक है, उसके लिए डेडिकेट मैं कई पहले वीडियो बना चुका हूँ। आज मैं वो 10 फूड्स के बारे में आपको बात करूँगा कि जो हमारे शरीर में जाके टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स के सीक्रेशन को बढ़ाते हैं। बाकी का और भी बेनिफिट्स मिलते हैं इनसे, लेकिन ये वीडियो सिर्फ आज टेस्टोस्टेरोन के ऊपर है, तो ये जो चीज़ें होती हैं डेडिकेट टेस्टोस्टेरोन के लिए भी काफ़ी लाभदायक होती है और इसको इंक्रीज करने का काम करती है। ठीक है, सबसे पहली चीज़ होती है अदरक। दोस्तों, अदरक एक बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक मसाला है और हमारी कई प्रकार की डिसीज़ में काम आता है। अब ये टेस्टोस्टेरोन की बात करूं तो इस हार्मोन्स को इंक्रीज करने के लिए आप अदरक का इस्तेमाल कीजिए। अदरक का काढ़ा पीजिए, अदरक को सब्जी में मिलाइए, ठीक है, अदरक का रस का सेवन कीजिए एक चम्मच रोज़ाना, या दो टाइम का, दो टाइम पी सकते हैं एक एक चम्मच। तो इस चीज़ से भी आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ता है। दूसरा जो फूड्स होता है वो होता है पालक। अब पालक में देखिए आयरन मिलता है और हमारे ब्लड के लिए स्पेशली तौर पर ये चीज़ है। जब भी हमारे शरीर में ब्लड फ्लो की कमी होती है तभी हमको इरेक्शन जैसी प्रॉब्लम होती है, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन जैसी प्रॉब्लम होती है। तो उस प्रॉब्लम से बचने के लिए और इस हार्मोन्स को बूस्ट करने के लिए पालक का इस्तेमाल आप ज़रूर करिएगा। अगले फल का नाम लूँगा। देखिए, ये हालांकि फल होता है, ये अंगूर होता है और अंगूर में वो ताकत होती है पुरुषों के लिए, ख़ासतौर पर ये फल प्रकृति ने दिया है और इससे हमारा टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स बूस्ट होता है, ध्यान रखिए। अब देखिए, इस लिस्ट में अगली चीज़ आती है पत्ता गोभी। पत्ता गोभी में वो पोषक तत्व, वो न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं जो हमारे जो इंटरनल डिसीज होती हैं, डेडिकेट, जैसे इरेक्टाइल डिसफंक्शन हुआ या फिर प्रीमेच्योर एजैकुलेशन हुआ या फिर आपका स्पर्म काउंट हुआ, ठीक है, Mens fertility के लिए सबसे अच्छी चीज़ कहलाती है पत्ता गोभी। आप इस सब्जी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। ये सब्जी धीरे धीरे आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाती है। देखिए, अगर आप दो केला रोज़ खा लेते हैं, केला हम पुरुषों के लिए बहुत अच्छी चीज़ होती है। इस हार्मोन्स को बढ़ाने के लिए, यौन पावर बढ़ाने के लिए, मर्दाना ताकत बढ़ाने के लिए तो केले का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस लिस्ट में ये फल नहीं आया, ऐसा हो नहीं सकता। तो दो केला रोज़ जो आदमी खाता है, जो पुरुष खाता है, उनको इन फ्यूचर भविष्य में कभी भी ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। और लेकिन देखिए, कोई भी आप चीज़ खा रहे हैं, थोड़ा लॉन्ग टाइम के लिए खाएं, आपको बेनिफिट्स मिलेगा। आप दूध और केला का इस्तेमाल करें, दूध से भी आपको वो फ़ायदा मिलेगा, साथ में केला भी ऐड कीजिए, उससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर इसमें आपने एक चम्मच शहद मिला लिया दूध में, डायबिटीज़ नहीं है तो, तो इससे और डबल बेनिफिट्स आपको मिलेगा, क्योंकि मैं अगला फूड्स इसमें शहद ही शामिल करने वाला था। तो दूध के साथ केला खाइए, इससे आपको बेनिफिट मिलेगा। अब आखिरी जो चीज़ होती है, आखिरी फूड्स होता है खजूर। खजूर का सेवन मैंने कई वीडियो में बताया था पहले भी कि पुरुषों के लिए ख़ासतौर पर खजूर प्रकृति ने ऐसा चमत्कारी चीज़ दिया है कि उनको कभी बेड पर जाने से पहले कोई दवा खाने की ज़रूरत ही नहीं है अपना टाइमिंग बढ़ाने के लिए। तो खजूर उसके लिए बना है। खजूर आपको नेचुरल पावर देता है अंदर से, आपको मर्दाना शक्ति देता है, जिससे आप कभी आपको कोई सेक्सुअल मेडिसिन खाने की ज़रूरत ही नहीं पड़े, ठीक है। तो आपको अगर ये सारी प्रॉब्लम्स रहती हैं, गुप्त रोग जो इतने भी रहते हैं, तो इनसे बचने के लिए आप इन फूड्स का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा कीजिए और बचे रहिए। प्रकृति आपको बहुत कुछ दे रही है, उनका इस्तेमाल करना सीखिए, खाना सीखिए, और जिससे कि आप दवाओं पर निर्भर ना रहें। धन्यवाद।